इसके बाद अगला हमारा क्वेश्चन है कि Hssc के चैयरमैन कौन है भाई? Hssc के वर्तमान में चैयरमैन कौन है भाई? ऐसे कैसे व्यक्ति हैं जो कि हर रोज आपका सीईटी का पेपर को करवाते हैं, हर रोज आपकी भाई वैकेंसियों को बताते हैं कि आपकी इतनी वैकेंसी है, अगले दिन उस वैकेंसी को बदल भी देते हैं, अगले दिन पहले दिन तीस हजार वैकेंसी बताते हैं, अगले दिन पच्चीस हजार वैकेंसी बताते हैं, ठीक है। वो कौन है भाई? हमारे Hssc के चैयरमैन यानी कि भोपाल सिंह खदरी हैं भाई, ठीक है भाई, हमारे वर्तमान में चैयरमैन हैं भाई, जो कि कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार को खत्म करने में लगे हुए हैं। जितनी भी जो पुरानी भर्तियां हैं उसमें फर्जी तरीके से अगर कोई लगा हुआ है तो उनको हटाने का काम भी हमारे Hssc के चैयरमैन भोपाल सिंह खदरी आज के टाइम कर रहे हैं भाई। और सीईटी को पेपर को लेकर लगातार प्रयास कर रहे हैं कि जल्दी से जल्दी अगर पेपर कराया जा सकता है तो हम कराएंगे भाई। और हर रोज इंटरव्यू के अंदर भी बताते हैं कि हमारा ये प्लान है, इस तरीके से हम भाई क्या करेंगे, इस तरीके से आपका सीईटी का पेपर बताएंगे। सिलेबस को लेकर भी बयान देते हैं, सिलेबस को लेकर कहते हैं कि अब की बार स्टूडेंट्स को बताया जाएगा कि इस तरीके से आपका पेपर आएगा, इतने नंबर का ये आएगा, क्योंकि कुछ स्टूडेंट जब गए थे तो उन्होंने बताया था। लेकिन कल हमारे चैयरमैन साहब ने कहा है कि भाई अब क्या है कि सिलेबस जो आपकी पॉलिसी के अंदर लिख दिया गया है वही आपका सिलेबस होगा भाई, वही आपका सिलेबस होगा। आपकी हरियाणा जीके होगी, नेशनल जीके होगी, हिंदी होगी, इंग्लिश होगी, या कंप्यूटर होगा, विज्ञान होगी, करंट अफेयर्स होगी, लेकिन कौन सा सब्जेक्ट कितना आएगा इसके बारे में कुछ नहीं है भाई। इसके बारे में कुछ नहीं बताया कि कौन सा सब्जेक्ट कितना आएगा, किस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे, तो इसके बारे में और मार्क्स को लेकर, सब्जेक्ट वाइज मार्क्स को लेकर भी उन्होंने ऐसा कुछ नहीं बताया। तो ऐसे महान हैं भाई हमारे Hssc के चैयरमैन जो लगातार भ्रष्टाचार और Hssc के सीईटी के पेपर को कराने में लगे हुए हैं, ठीक है भाई। तो बहुत मुश्किल क्वेश्चन था भाई हमारा ये। हमारे कुछ चीजें क्या हैं, कुछ चीजें सही भी हैं। देखिए अगर पीछे भर्तियों को लेकर देखा जाए तो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं कि भाई बायोमेट्रिक कर रहे हैं तो उनको लेकर बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन अब उनसे एक गुजारिश है कि Hssc के सीईटी के पेपर को जल्द से जल्द भाई करा दिया जाए, ताकि जितने भी युवा हैं जो इंतजार कर रहे हैं तीस हजार वैकेंसी सी ग्रुप के लिए, बीस हजार डी ग्रुप के लिए, जल्दी से जल्दी वो पेपर कराए जाएं, ताकि स्टूडेंट्स अपना भाई अपना जो भी जो भी उन्होंने पढ़ा है वो सब अपने पेपर के अंदर दिखा सकें और अपने टैलेंट से अपनी नौकरी को ले सकें भाई। ऐसी उम्मीद करेंगे Hssc के चैयरमैन से कि भाई जल्दी से जल्दी भाई भर्तियों को कराने का प्रयास करें भाई, ठीक है भाई।